असलाम अलेकूम वाइस ओफ साउथ एशिया के न्यू यॉक स्टूडियो से मैं हूं समीन नवास अमरीका, यूरप और दुनिया भर में मुकीम साउथ एशिया के नाजरीन को खुशाम देद चलते हैं जुनूबी एशिया और दुनिया भर की एहम खबरों की जानिब लेकिन सबसे पहले हेट लाइन्स अफगानिस्तान में गुर्बत के जायजे से मतालिक रिपोर्ट में कहा गया है कि जंग ज़्यदा अफगानिस्तान की निस्प से ज्यादा आबादी खते गुर्बत से नीचे जिन्दगी गुजार रही है यमनिदारों हकूमत सना में सदारती महल पर इतिहादी फौच की बंबारी से कम असकम छे अफराद जांबहक और तीस के खरीब जखमी हो गए है इस्राइली सेक्यूरिटी काबिना के वजीर ने ध्हम की दी है कि अगर शामी सदर बशार असद ने एरान को शाम से इस्राइल पर हमला करने की अजाज़त दी तो ये शामी सदर और उनकी हुकूमत का इखताम होगा साओधी अरब की हकूमत ने पहली बार एक खातूम को जापान के शहर टोकियो में कमर्शल अताशी मुकर्र कर दिया शामी दारोल हकूमत दमिश्ग के जुनूबी इलाके में दाइश के साथ जड़पों में 31 शामी फौजी जांबहख और मतादिद जखमी हो गए है प्लास्टिक का इस्तमाल इंसानी सहत के लिए सخت नुकसान दे साबित होने पर बरतानिया ने एक बार के लिए काबल इस्तमाल प्लास्टिक पर पाबंदी लगाने का फैसला किया है और जापान के वजीर आजम शिंजो आवे को इसराइल में जूते में पेश की जानी वाले सुएट डिश तनाजे का शिकार हो गई ये थी हैटलाइन्स खबरों की तफसील एक ब्रिक के बाद ब्रिक कालीम, सेहत और कारोबार, साउथ एसिंजों किसे से कम नहीं हम बताएंगे इनकी तरक्की का राज, देसी कैसे बने पर देसी, समाजी सरगर्मियों के इहवाल हम पुचाएंगे दुनिया भर में केनिडा में साउथ एशियन्स की जिंदगी का तर्जी अमल, सकाफ्ती, सोशल, तालीमी सरगर्मिया, किसने क्या खोया, क्या पाया, हम रखेंगे आपको बाखबर हम मुजागर करेंगे आईलेंड में साउथ एशियन्स क्यम्योंटी के मसाइल, और बताएंगे तालीमी, समाजी और सकाफ्ती सरगर्मियों के हवाल अफगानिस्तान में बदलती सुरतहाल, मौाशी और माशर की मसाइल क्या हैं, हम रखेंगा आपको बाखबर फलक गोश अमारतू, जगमगाती रोश्ट्यू के शहर, तुबाई से हम आपको रखेंगे बाखबर लमा बालमा, बदलती हुई आलमी, सियासी और सकाफ्ती सुरतहाल से कराची की मईशत का पैया चलता है तो पाकिस्तान तरकी करता है बाबर पारूख, वोसा टीवी, न्यू योर्क सुलेमान मुश्टाग, वोसा टीवी, न्यू जर्सी मैं हूँ असमा कॉसर, वोसा टीवी, टोरंटो तालिब चुहान, वोसा टीवी, डबलिन आइलेंड बसीर होतेक, वोसा टीवी, साबु लबाई राजयासन, वोसा टीवी, दोबाई मैं हूँ साहार मुगल, वोसा टीवी, कराजी कर दो जुटे, वोसा टीवी, वोसा टीवी, कराजी at complete tire we understand that tires are one of the most crucial components for any commercial vehicle navigating today's roads can be a difficult prospect even for the savviest drivers having tires that perform well in a variety of situations is more important than ever complete tire is here to help located in Dallas our expert staff has in-depth expertise with installation and maintenance of all different types of commercial tires from trucks trailers heavy machinery construction machinery loaders lifters and more we have a wide selection of tires to fit your needs visit our website or give us a call today and let us get you back on the job is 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 मिफाइं पिरियानी कुर्म गॉर्मे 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 स्वीट्स गॉर्मे रेस्टोरांट्स और गॉर्मे बेंक्विट हाल्स गॉर्मे ब्रॉक्लिंब्रदाव से गॉर्मे स्वीट्स गॉर्मे सीosing गॉर्मे स्वीट्स गॉर्मे अब आपको खेती हैं। जहां अदवियात के इलावा आला और मियारी कॉल्टी की स्किन प्रोडक्स, कॉस्मेटिक्स, हलाल वाइटमेंस, छोटे बच्चों के खिलोने और वाकिंग एड्स भी दस्तियाब हैं। इसके इलावा मौजिस कस्टमर्स के लिए फ्री शूगर टेस्ट, ब्लड प्रेशर टेस्ट और नोटरी पब्लिक की सहूलत भी मौजूद है। अपनी सहूलत के मुताबिक हमारी तीन फॉर्मेसियों में से किसी भी फॉर्मेसी में आज ही तश्रीफ लाएं। इमान फॉर्मेसी 7309 5th Avenue, Brooklyn, New York 718-748-5900 तेस्ट फॉर्मेसी 834 Coney Island, Brooklyn, New York 718-2840100 नास्पॉर्मेसी 731 Coney Island, Avenue, Brooklyn, New York 718-2844-200 हमारी तमाम फॉर्मेसी में तमाम बड़े क्रेडिट कार्ट और इंशुरेंस काबले कबूल हैं। यूस पॉलिटन में खुशामेदेद और अब खबरे तफसील के साथ। अफ़ानिस्तान में गुर्बत के जायजे से मतालिक एक रिपोर्ट इन सच्चाईयों की एक तल्ख तस्वीर पेश करती है जिनका अफगान कौम को सामना है। रिपोर्ट के मताबिक अफगानिस्तान की निस्व से ज्यादा आबादी खत गुर्बत से नीचे जिनकी गुजार रही है। मुल्क की आदी से ज्यादा आबादी खत गुर्बत से नीचे जिनकी गुजार रही है जिसमें 2011 और 2012 के बाद से फलाहो पहबूत के कामों में शदीद तनजली की निशान दही होती है। गुज़िशता पांच साल के दोरान अफगानिस्तान में गुर्बत में होने वाला नुमाया इजाफा गेर मतवगा नहीं है। गुर्बत में नुमाया इजाफा मौशी तरक्टी के जमूद और आबादी के बढ़ते हुए दबाओ और सेक्यूरिटी की बिगर्टी हुई सुरतहाल के मुश्तरका असरात का नतीज़ा है। A.L.C.S. नामी एजाइजा रिपोर्ट सन 2014 में बینुल अक्वामी फोर्सेस के जानब से मुल्क के सेक्यूरिटी की जमेदारियों की अफगान नेशनल आर्मी को मुन्तकली के बाद अफगान अवाम की फलाह बहबूत का पहला तुक्मीना पेश करती है। रिपोर्ट के मताबिक अश्रों से जारी तनाजियात और अदम इस तहकाम ने अफगान मौशरे के लिए पेचीदगियां पैदा कर दी हैं। इतमाद को मतजल्जल किया जिससे मौशी धच का मजीद नुमाया हुआ। इक्तिजादी तरक्वी की शराज जो 2011 और 2012 में 9.4 फीसद थी, 2013 और 2016 के अरसे में 2.1 फीसद तक गिर गई। हालिया वरसों में अफगानिस्तान की आबादी में तेजी से इसाफा हुआ जिससे गुर्बत की शराह मजीद बढ़ गई है। यमनी दारुल हकूमत सिना में सदार्ती महल पर इतिहादी फौच की बंबारी से कमज़ कम 6 अफराद जांबाहक और 30 के खरीब जखमी हो गए हैं। अब्तिदाई इतलात के मताबिक जांबाहक होने वालों में आम शहरी भी शामिल हैं। एनी शाहिदीन के मताबिक उन्होंने पहले तयारों की आवाजे सुनी फिर पहला धमा का हुआ। करीबी होटल में मौजूद लोग जाए हाथसा की तरफ भागे तो दूसरा हमला हो गया। जराय के मताबिक ये हमले होसियों की तरफ से नजरान पर मिजाइल दागे जाने के बात किये गए। सौधी अरब की सिक्यूरिटी फोर्सिस ने यमन से नजरान की जानिब दागे गए बैलिस्टिक मिजाइल को फिजा में तबाह कर दिया। साथी हुकाम के मताबिक होसी शहर पर अब तक 10,000 से ज्यादा रॉकेट हमले कर चुके हैं मतहदा अरब अमारात ने यमनी हकोमत के लजामात की तरदीद करते हुए कहा है कि हमारी नजर यमन की जमीन पर नहीं है अमारात का मकसद अलाके में अमन उस्तिकाम का कयाम और अलाके के अवाम की मदद करना है यमनी खुद मुखतारी की खिलावर्जी का मौजूदा सुरतिहाल से कोई तालुक नहीं दूसरी तरफ यमन की हकोमत की तरफ से जारी करदा बयान में दावा किया गया था कि मुतहदा अरब अमारात का किरदार हकीकत की अकासी नहीं करता और इतिहात की अंदर की गई कोशिशे आदिलाना नहीं इसराइली सेक्यूरिटी काबीना के वजीर का कहना है कि अगर शामी सदर बशारल असद ने इरान को शाम से इसराइल पर हमला करने की अजासत दी तो ये शामी सदर और उनकी हुकोमत का इक्ताम होगा इसराइली अखबार को दियेगा इंटरिव्यू में योवाल श्टाइन्स ने कहा कि बशारल असद के जानिब से हमारे और अपने लोगों के खिलाफ जराइम के बावजूद इसराइल ने ताहाल तनाजे में मुदाखलत नहीं की है लेकिन अगर असद ने शाम में फॉजी एर्डा बनाने और हम पर हमला करने की इरान को इचास्थ दी तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि वो मजीद शाम के हुकुमरान नहीं रहेंगे यो और श्टाइन्स ने खबरदार किया कि अगर हमला होता है तो सदर बशार असद को मालूम होना चाहिए कि वो उनका तखता उलड़ देंगे और ये अमल उनका और उनकी हुकूमत का अक्तिताम होगा दूसरे जानब इरान पहले ही शाम में इसकी तनसिबात पर फिजाई हमलों का बदला लेने का कह चुका है इन फिजाई हमलों को इसराईल के साथ जोड़ा जा रहा है इस्राइल के जानिब से ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब ऐसी खबरें भी गर्दिश कर रही हैं कि इस्राइल हुकाम इरान या इसके हमायतियों के जानिब से मिजाइल हमलों के लिए तैयारी कर रहे हैं इसराइल ने ना तो इन हमलों की तस्दीख की है और ना इन्हें मुस्तर्ठ किया है लेकिन इसने कहा है कि वो शाम में किसी किसम के भी इरानी फौज की मूर्चाबंदी को रोकेगा साथी वजीर तिजारत तो सर्माय कारी डॉक्टर माजिद बिन अब्दुल्ला अलकसाभी ने समर बिंते मुजयन सौले की टोकियो में सौधी कमर्शल अताशी के तौर पर तकरूरी की मनजूरी दी समर सौले सौधी अरब की वो पहली खादून है जिने कमर्शल अताशी मुकरर किया गया है ये कदम सौधी खवातीन को बाखतियार बनाने के लिए विजारत तिजारत की पॉलिसी के तहट उठाया गया है समर सौले ने लंदन की सिटी युनिवरसिटी से सहाफत और इंटरनेशनल मीडिया में मास्टर्स की डिगरी हासिल की हुई है इस से कबल उन्होंने शार्जा में अमरीकन युनिवरसिटी से सहाफत और मास मीडिया में बैचलर्स की डिगरी हासिल की थी समर्ज सुहले ने अमरीका की मशूर हावर्ड युनिवरसिटी से एक्जेकिटिफ लीडर्शिप प्रोग्राम भी मकमल किया और फिनाशल सेक्टर में काम का आखास किया उन्हें अंग्रेजी और अतालवी जबानों पर अबूर हासिल है कमर्शल अताशी के तौर पर तकरूरी से कबल समर्ज सुहले इटली में सौधी सिवारत खाने की कमर्शल अताशी के दफ्तर में डिवेल्पिंग ट्रेड एक्सचेंज इन्चार्ज के तौर पर फराइस अंजाम दे रही थी शामी दारुल हकूमत दमिश्क के जनूबे इलाके में दाश के साथ जड़पों में 31 शामी फौजी जांबहक और मतादिद जखमी हो गए हैं जड़पें जिला हजरल अस्वत में फलस्तीनी महाजर कैम यर्मू के करीब हुई गुजशता रोज इसी इलाके में शामी फिजाया ने दाश के ठिकानों पर शदीद बंबारी की थी उधर इसराइल की सेक्यूरिटी कापीना के वजीर ने धंकी देते हुए कहा है कि अगर इरान ने शामी सर्जमीन इस्तमाल करते हुए इसराइल पर हमले किये तो इसराइली शामी सदर बशार असद को गतल और उनकी हकूमत को गिरा सकता है रवाबरस फरवरी के बाद से इरान और इसराइल के माबین कशीदगी में इसाफा हुआ है और ख़चात हैं कि आएंदा हफ़ते अमरीकी सदर की तरफ से इरानी आलमी जोहरी मुहाइदे से अमरीकी इंखिला का मुम्किना ऐलान इसमें मजीद इसाफा कर देगा इसराइली वजीर बरायत वानाई योवार्श टाइन्स का कहना था कि अभी तक इसराइल शाम की खान जंगी में मुलवस नहीं हुआ लेकिन इसराइल को इरानी सरगर्मियों के हवाले से तश्वीश है उनका कहना था कि अगर बशारुल असद ने अपनी सरजमीन को फौजी सतह पर हमारे खिदाफ स्वाल होने दिया तो फिर उन्हें जान लेना चाहिए कि ये उनका खात्मा होगा उनकी हुकूमत का खात्मा होगा जब इन सखास तोर पर ये पूछा गया कि क्या उनका ये मतलब है कि सदर असद को कतल कर दिया जाएगा तो जवाब में उनका कहना था कि इसका खून तावान होगा दूसरे जाने इसराइली वज़िर आजम बेंजमन नेतनियाहू या इसराइली वज़ारत दिफा ने अभी तक इस हवाले से कोई तबसरा नहीं किया वाइनेट के शाय होने वाले आर्टिकल में वाज़े तोर पर ये लिखा गया है कि इसराइल असद को कतल कर देगा दुनिया भर में प्लास्टिक का इस्तमाल, महौल, जंगली हयात और इनसानी सहत के लिए सخت नुकसान दिसाबित हो रहा है जिसके खौफनाक असराइद दिन बदिन सामने आते जा रहे हैं प्लास्टिक के इन ही नुकसानात को देखते हुए बरतानिया ने एक बार के लिए काबले इस्तमाल प्लास्टिक पर पाबंदी लगाने का फैसला किया है इस फैसले का ऐलान बरतानवी वजीर आजम थी सामे ने कॉमन वेल्ट अक्वाम की मीटिंग के दोरान किया फैसले के तहट ऐसा प्लास्टिक जो सिर्फ एक ही बार इस्तमाल किया जा सके जैसे प्लास्टिक का शॉपिंग बैग, स्ट्रॉव और कान की सवाई करने वाले काटन सुई पर पाबंदी लगा दी जाएगी ये बाबंदी बरतानियके 25 साला महौलियाती मनसूबे का हिस्सा है, जिसके तहट बरतानियकी महौलियाती बहतरी के लिए एक्दमाद किये जाएंगे मीटिंग के दौरान पेश किये जाने वाले हकूमती अदाद और शुमार के मताबिक दुनिया भर के समंदरों में इस वक्त 15 करोड टन प्लास्टिक मौजूद है और हर साल 10 लाग परिंदे और एक लाग से जायद समंदरी जानदार इस प्लास्टिक को खाने या इस में फसने की वज़ा से मर जाते हैं बरतानिय प्लास्टिक के इस्तमाल को कम से कम करने के लिए काबले तकलीद एक्तामाद कर रहा है जापान के वज़िर आजम शिंज ओवे को इसराइल में पेश किया जाने वाला मीठा तनाजे का शिकार बन गया वबे और उनकी एहलिया को इसराइली वज़िर आजम बिन्यामिन न नितनियाहू और उनकी एहलिया सारा नितनियाहू ने अपनी सरकारी रहाइशकाह पर इशाये पर मदूग किया तो उन्हें डेजार्ड जूते में पेश किया गया इस्राइल के मारूफ शेफ मोशे सेवेग जो वजिर आजम नितनियाहू के जाती शेफ भी है उन्होंने इशाई के आखर में धात से बने जूतों में शीरी खुआन पेश किया जिसमें मुन्तखिब चॉकलेट रखे गए थे जापानी तहजीब उ सकाफत में जूते को इंतहाई हद तकामेज तसवर किया जाता है शिंजवाबे ने जूते में पेश किये जाने वाले डेजर्ट को बगिर किसी हिचके चाहट के खा लिया लेकिन जापान के सफीरों को ये बात पसंद नहीं आई जापान पर नज़र लखने वाले तद्जिया निकार भी डेजर्ट के जूते में पेश किये जाने पर दंग रह गए जापान में लंबे अरसे तक रहने वाले एक सीनियर सिफारतकार का कहना है कि जापानी सफाफत में जूते से कम आया कोई चीज तसवर नहीं की जाती है जापानी ना सिर्फ अपने घरों में बलके दफातिर में भी जूते उतार कर दाखिल होते हैं उन्होंने मजीद कहा कि वजीर आजम और दीगर वुजरा और रुकन पार्लिमान भी अपने दफातिर में जूते पहन कर नहीं जाते ये ऐसा ही है जैसे किसी यहूदी महमान को खिंजीर की शकल के बरतन में खाना पेश किया जाए एक और जपानी सिफारतकार का कहना था कि किसी भी सवाफत में जूते को मेज पर नहीं रखा जाता आखिर शेफ के जहन और दिल में क्या था अगर ये मजाग था तो हमें ये अच्छा नहीं लगा हम अपने वजिर आसम के साथ होने वाली इस बतसलूकी पर नाराज हैं भारती जिर इंतिजाम कश्मीर में कशीद्गी के दौरान स्रीनगर के नवाही लाके में एक टैक्सी पत्थराओ का निशाना बन गई जिसमें सवार इंडियन नौजवान जखमी होने के बाद जांबहाक हो गया इंडिया की जनूबी रियास्त तामिल नाडू कर रहने वाला नौजवान सया थेरो मनी रजवाल सर पर पत्थर लगने से जांबहाक हुआ पुलिस का कहना है के वाकिये की तहकीकात की जा रही है थेरो मनी की लाश को तामिल नाडू रवाना किया गया है पुलिस के मताबिक थेरो मनी दूसरे सयाहों और बास मकामी मुसाफरों के हमरा एक टैकसी में सियाती मकाम गुल मर्क की तरफ जा रहे थे कि नारबल पहुंचत लाखो इंडियन हिंदू हर साल चंदनवाडी और सोना मर्की पहाडियों से होते हुए घपपा में बरफीले शेयोलिंग का दर्शन करते हैं यातरा का रास्ता इंतहाई कशीदा इजला पलवामा और अनिंद नांक से होकर गुजरता है सिक्यूरिटी इदारों, फौज और पॉलिस ने अभी से यातरियों को तहाफुज देने की मनसुबाबंदी शुरू कर दी है यहां वक्त हुआ है एक ब्रेक का मज़ीद खबरें शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद प्रेक से ये से च्टारिक आपल है तेकर्छSON है to you कहने तो है कुर्सी चैजस झाल सकित हो altri न्मेर्जेस है पहले आप captivating it the squirrel well in a variety of situations if more Sach़ or मे क्वेफरे आफ साइνे एर जाई बाल स्थयभ दाल्स डियर घ्स यद ओर्डिभर नीयर है इन त जाम एपक्र पार्टेंगी कि प्रटेंगा यह क्रीज पिता है ऩर विप्रमिश अविश है ये करमे वांक प्रॉब है निच्छे कहने चार्टेंगी सव्सानड़ करेंजेव रादाएंगी कोॉ दिए निच्छे जगेया है का कमाल है, मिठाएं पिरियानी गॉर्मे, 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 गॉर्मे इसके लिए दो बेंक्विट हाल्स, केटरिंग फराल उकेयन्स, पर डीटेल्स प्लीज कॉल, गोर्मी स्वीट्स, डेस्टोरांट्स, और बेंक्विट हाल्स, कुनी आइलन्ड एविन्यू ब्रुक्लिन न्यू यार्क, फोन 718-421-4100. न्यू यूर्क, ब्रुक्लिन के रहाशियों के लिए खुशखबरी, अब आप तवाम तर अदवियात अपने घर बैटे हासिल कर सकते हैं, अपने डॉक्टर को हमारे करीब तरीन फार्मेसी का इमेल दीजिए, और हमारे तेज तरीन होम डिलीवरी के जरिये बरवक्त जहां अदवियात के इलावा आला और मियारी कॉल्टी की स्किन प्रोडक्स, कॉस्मेटिक्स, हलाल वाइटमेंस, छोटे बच्चों के खिलोने और वाकिंग एड्स भी दस्तियाब हैं, इसके इलावा मौजिस कस्टमर्स के लिए फ्री शूगर टेस्ट, बलड प्रेशर ट और नोटरी पब्लिक की सहूलत भी मौजूद हैं, अपनी सहूलत के मुताबिक हमारी तीन फॉर्मेसियों में से किसी भी फॉर्मेसी में आज ही तश्रीफ लाएं हमारी तमाम फॉर्मेसी में तमाम बड़े क्रेडिट कार्ड्स और इंच्यूरंस काबले कबूल हैं, वेलकम बैक और अब बात करते हैं भारत की, जिसके शहर अलीगर्ड की मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जनह की तस्वीर के मामले में होने वाली जड़पों में, पुलिस सार अफराद की शनाखत उम्मत गोस्वामी और यूगेश वाशने के नाम से हुई है, और इनका तालुक हिंदू जागरन मंच से है, हिंदू तन्जीमों के कारकुनों ने यूनिवर्सिटी के तल्बा यूनियन हॉल में 1938 से लगी, बानी पाकिस्तान मुहमद अली जनह की तस्वीर पर एतरास किया था, और दो मई को केमपस में घुसने की कोशिश की थी, तल्बा ने इनकी खिलाफ कारवाई का मतालबा करते हुए, सिविल लाइन्स थाने तक मार्च किया था, जिस पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया, जिसमें दो दर्जन से जाई तल्बा सख जारी है, अलीगर्ड मुस्लिम युनिवरसिटी की तल्बा यूनियन ने बहुत से शख्सियात को लाइफ मेंबरशिप दी है, और उन्ही में मुहमद अली जिना और विशो हिंदू परेशंद के बानियों में से एक डॉक्टर किरन सिंग भी शामिल है, इतवार की शाम को म फिजाई हमलों से मतालिक अक्वाम मुतहिदा ने एक रिपोर्ट पेश की है, जिसके मताबक फिजाई हमलों की जड़ में आने वालों की तादाद 107 थी, इस कारवाई में मदरसे के 81 बच्चे निशाना बने, अक्वाम मुतहिदा की रिपोर्ट ने बताया गया है कि 36 अफ फ्वानिस्तान के लिए अक्वाम मुतहिदा के मिशन को अजाफे मुस्तनद मालूमात मिरी है, जिससे जाहिर होता है कि जाबहक और जखमी होने वालों की तादाद ज्यादा है, रिपोर्ट के बन्याद 90 से जादा इंटर्व्यूस हैं जो मतासरीन, एनी शाहिदीन, फुलीदी पहलों की वजाहत की गई है कि एकवाम मुतहिदा का मिशन क्यों इस काबल नहीं था, कि वो हर जाबहक और जखमी होने वालों की तस्दीग कर सके, और नाहे मिशन इस पोजीशन में था कि वो ये तायून कर सके, कि तालिबान लीडर इलाके में मौजूद थे, या फिजाय हमले के वक्त तालबान के जानिब से कारवाई की गई थी, रिपोर्ट में हकूमत के लिए कई सिफारिशात पेश की गई, जिसमें ये यकीनी बनाने के लिए फौजी पॉलिसियों का जाइज़ा भी शामिल है, कि वो आम शेहरियों के तहाफूस के लिए इनसा जर्मनी के शहर बरलिन में मुनकिदा अद्बी मुशायरे में नई देली, मांचिस्टर, स्टाक हॉम, लंडन और फ्रैंक फर्ट से शायरों और अधीबों को मदू किया गया, देली के प्रोफेसर डॉक्टर खौजा एकराम मुदीन महमारे खुसी थे, प्रोग्राम के पह और अकबाल हैदर ने अपने कलाम से महफिल को गरमाई रखा, हाजरी इन शौरा-एकराम के अशायर सुन कर दाद दिये बगएर ना रह सके अर्श काम की छहरे, कोई जो आए गई, अर्श काम की छहरे, ना उसके बाद कभी सजदे को जबी छहरे प्रोफेसर डॉक्टर खौजा एकराम अद्दीन ने अर्दू की नई बस्तियों, अर्दू के फरोग इस्तिकाम और मुशायरे की अर्दू अदब में एहमियत के मौज़ू पर लेक्चर दिया महफिल का इक्तिताम पूर तकल्फ अशाय पर हुआ कई दहायों की तहकीक से मालूम हुआ है कि कम कैलोरीज वाली खौराग पर सकती से अमल और इसका मुसलसल इस्तमाल तवील और सहतमन जिन्दगी कराज है । लेकिन ऐसा आफ्र क्यूँ है महाकिकी के पता लगा लिया है। k beginom फाकर कशी के नतीजे में खलीों में तोड़ पोड़ का अमल तेज़ और नए खलीों की तखलीक का अमल तेजी से मुतहर्ष हो जाता है। चुमों पर की जाने वाली तहकीक के मताबक फाका कशी के नतीजे में मैदे और आटों में स्टेम सेल्स की तखलीक नौ का अमल शुरू हो जाता है। साइंस मैगजीन की रिपोर्ट के मताबिक जैसे जैसे हम बुढ़े होते जाते हैं इस टेम सेल्स की तखली का अमल सुस्ट पढ़ जाता है और बिलाखिर बंद हो जाता है चुके ये खली जिन्दगी के लिए एहम और सहतमन बाफ्तों को बरकरार रखने के लिए जरूरी होते हैं और बिमारियों से लड़ते हैं इसलिए फांका कशी का ये तरीका माहरीन के लिए दिल्चस्पी का बाइस बना हुआ है अमरीकी युनिवरसिटी के माहर हयातियात आमर यलमास का कहना है कि फांका कशी के मैदे पर गहरे असरात मरतब होते हैं जिसमें खुलियों की असरे नो तखलीक का अमल तेस करता और मैदे और आंतों को मतासर करने वाली बिमारियों का खात्मा शामिल है इन में कुछ जिनी नوجवान ने ऑनलाइन कारोबार का आखास किया के मकामी अफलाद के लिए भी आसानी पैदा कर रहा है और सिर्फ यही नहीं जिफांग खाना पकाने से लेकर घांस काटने चुरियां तेस करने और खेतों की देख भालता खुद करता है दुनिया भर में मुन्फरिद अंदाज और सलाहियतों के हामिल लातादाद रुबोट्स बनाए जाते हैं लेकिन अमरीका में एक ऐसा जदीद टेकनलोजी का हामिल रुबोट तखलीक किया गया है जो एक आम पैन के जरिये दिलकश ड्राइंग बनाने की सलाहियत रखता है इस रुबोट में एक आम पैन फिक्स करके ना सिर्फ खताती का काम लिया जा सकता है बलके ड्राइंग भी बखुबी करता है और तो और सर्टिफिकेट तयार करना हो या वैडिंग कार्ड बर्डे कार्ड हो या दिगर दिफटरी दस्ताविजात दस्तखत करने हो या इनसा अशकाल बनानी हूँ ये पैन हर तरह की खिद्मात सर अंजाम देने की सलाहियत रखता है इस जदीद तरीन पैन रोबोट को इस्तमाल करना नहायत आसान ही ये पैन अपनी सलाहियतों से लोगों को हैरान कर देता है इस दिल्चस पैन रोबोट की कीमत 213 अमरी की डॉलर मु मामूर अमले ने कच्रे के डबों से शानदार मौसीकी तर्तीब दे दी देखने वाले हैरान रह गए कहते हैं काम कोई भी खास नहीं होता बलकि इस काम को अंजाम देने का अंदाज इसे खास बनाता है अंकरा में सडकों की सफाई पर मामूर अमले ने कच्रे के डबों का अनोखा इस्तमाल करते हुए ऐसी शानदार मौसीकी तर्तीब दी के देखने वाले हैरान रह गए इस मुन्फरिद म्यूजिक बैंड ने कच्रे के डबों लकडियों और दीगर नाकारा पुर्जों का इस्तमाल करते हुए म्यूजिक बचाया जबके खाक रूबो की शानदार परफार्मिस ने सोशल मीडिया पर भी धूम मचाई हुई है डान डपट, ताने और बाद बाद पर दूसरों का मजाख उड़ाना अमरीका और यूरप के स्कूलों और तालीमी इदारों में एक आम बात है इस वबा को बुलिंग कहते हैं जो स्कूलों के तालब इल्मों पर खौफनाक असराद मुरत्ब करती है इस अमल की खतरनाक असराद से आगा करने के लिए फर्णीचा तयार करने वाली एक कमपनी आईकिया ने हजारों बच्चों के साथ एक तजर्बा किया ताके वो स्कूलों में दूसरों को बुरा भला ना कहें और इस मकसद के लिए दो पौदों को एक स्कूल में रखा जिन में से एक पौदे के पास आकर इसके लिए खेर ख्वाही भरे अच्छे अलफाज इस्तमाल करने पर जो दिया गया और दूसरे को नफरत अंगेज अलफाज डांट डबट और लां तान का निशाना बनाने को कहा गया तालिब इल्मों से बारी बारी दोनों पौदों के पास इन के लिए मुकदरा बरताओ करने और अपनी आवाज में रिकॉर्ट करने को कहा गया तीस दोस बाद साफ और वाजा नतीजा बरामद हुआ जिस से हर कोई हैरान रह गया जिस पौदे को नफरत अंगेज बाते सुनाई गई थी वो फीका पड़ गया इसकी नशोनुमा मतासिर हुई और इसके बास पते सिया पढ़ने लगे और दूसरा पौदा अच्छी तरह नशोनुमा से गुजरता रहा और दूसरे के मकाबले में खूब फलता फूलता रहा माहरीन ने दोनों पौदों को बराबर मिक्दार में पानी और धूब दी थी और उनकी मट्टी भी अक्सा थी जबके इन में मस्नूई खाद भी एक जैसी डाली गई थी इसके बावजूद लोगों के रवये और अलफाज ने इन दोनों की नशोनुमा पर ड्रामाई अस्ताथ मरत्ब किये कुछ मज़ीद खबरें भी बुलेटन में शामल करेंगे लेकिन इस प्रेक के बाद अजिया अचनाओी जैसा लेकिन अचनाओेंश भी खबरेंगे, कर दो खबरेंगे, कर दो अजिया जा लेकिन वहाणूद चट्टाजर अबके बाद teachers हbuilding आरो आविक वारारी कोपोना नियस रीक्र सेको एंतेपे घ्रेज अ जत Самर एंपवेँ कोर।स Amaज यदो और घ्राजरे सेफरे इन कंपरेके फित्रेश इिझ टूरी इन heavy machinery, construction machinery, loaders, lifters and more, we have a wide selection of tires to fit your needs. Visit our website or give us a call today and let us get you back on the job. । लाजे केश ए ऐस्टाई की मिशाल है, महारत का कमाल है भीखाएं पिर्यानी गौर्मे तबी जरुमे बेंक्वेट हाल् सक्माल स्थाहर्मे की रूर्मे पिरूट हाल्स लजीज और चटपटे मतन और चिकन कोर में, पार्टीज के लिए दो बेंक्विट हाल्स, केटरिंग फराल उकेयन्स, पर डीटेल्स प्लीज कॉल, गोर्मी स्वीट्स, डेस्टोरांट्स और बेंक्विट हाल्स, कोनी आइलेंड एविन्यू ब्रुकलिन न्यू यार्क, फोन के जरिये बरवक्त तमाम दवाएं हासिल करें, ब्रुकलिन में आपके घर से करीब हमारी किसी भी फर्मेसी में तश्रीफ लाएं, जहां अदवियात के इलावा आला और मियारी कॉल्टी की स्किन प्रोडक्स, कॉस्मेटिक्स, हलाल वाइटमेंस, छोटे बच्चों के खिल 73095th Avenue, Brooklyn, New York 7187485900 तेज़ फर्मेसी 834, Coney Island, Brooklyn, New York 7182840100 नास फर्मेसी 731, Coney Island Avenue, Brooklyn, New York 7182844200 हमारी तमाम फर्मेसी में तमाम बड़े क्रेडिट कार्ड्स और इंशुरेंस काबले कबूल हैं वेलकम बेक और अब बात करते हैं चीन की चीनी मसाफिर ने दौराने परवाज जहाज का हंगामी दर्वाजा खोल दिया फिजाई कमपनी चाइनीज एरलाइन ने मसाफिर पर हजारों पाउंड्स का जर्माना आइद कर दिया है चीनी एरलाइन के हुकाम का कहना है कि हंगामी दर्वाजा खोलने वाले शख्स की तस्दीक 25 साला चिन के नाम से हुई है जिसने दौराने तफ्तीश अपने जुर्म का इतराफ कर लिया एरलाइन इंतिजामिया के मताबिक चिन ने बयान दिया है कि दौराने परवाज इसे शदीद गर्मी और गबराहट महसूस हुई तो इसने खिड़की समझ कर हंगामी दर्वाजे का हैंडल गुमाया दर्वाजा खुलते ही दयारे में हवा के तेज जखकर चलने लगे ताहम जहास का अमला फौरी तोर पर दर्वाजा बन करने में कामयाब हो गया इंतिजामिया के मताबिक परवाज लेंड होने के फौरन बादी सिक्यूरिटी एलकारों मुर्जिम को हिरासित में लेकर 15 रोस के लिए जेल मुंतकिल कर दिया है फ्रांस में 71 कांस फिल्म फेस्टिवल का आगाज हो गया है फेस्टिवल में 18 फिल्में दिखाई जाएंगी प्लांजिट होंगी कांस फिल्म फेस्टिवल की पांच अरकान पर मुझतमिल जियूरे में तीन खवातिन शामिल है कांस फेस्टिवल में पहली बार पाकिस्तानी अदाकारा माहरा खान शिरकत करेंगी माहरा खान ने कांस फेस्टिवल में शिरकत के बारे में कहा कांज ऐसा फिल्मी मेला है जिसका इंतजार लोग पूरे साल करते हैं उन्होंने कहा कि उन्हें बहुत खुशी है कि कांज फिल्म फेस्टिवल में शरीक होने का मौका मिला हमेशा से ये नजरिया रहा है कि आुरत की एहमित और करदार को किसी और को नहीं بلکہ خود خواتین کو دنیا پر ثابت کرنے کا حق ہونا چاہیے ماہرہ نے دلچسپ انداز میں کہا کہ کان فیسٹیول کی حوالے سے بس ایک مشکل اور ایکسائٹمنٹ ہے کہ میں روایت لباس پہنوں یا مغربی پہناوے میں فیسٹیول کی رونوں کو کا حصہ بنوں ایک ہتروا کان فیلم فیسٹیول انیس ماہی تک جاری رہے گا جرمنی کے شہر فرائی برگ کے نومنتخب میئر مارٹین ہورن کو ایک شخص نے مکہ مار کر زخمی کر دیا 33 سالہ سیاست دان کو انتخابی فتح کے جشن کے موقع پر ایک حملہ آور نے موں پر مکہ مارا جس کے باعث ان کی آنکھ کے نیچے زخم آیا اور ایک دانت بھی ٹوٹ گیا نومنتخب میر گتا لوگ کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے جس کے باعث شہری تظامیہ کے انتخابات میں ان کی کامیابی سب کے لیے غیر متوقع رہی پولیس کے مطابق حملے میں ملوث مشتبہ شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے 54 سالہ ملزم جرمن باشندہ اور فرائی برگ کر ہی رہائشی ہے پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ حملہ آور ذہنی مسائل کا شکار ہے اور اس سے قبل بھی قانون شکنی کے واقعات میں ملوث رہا ہے واضح رہے کہ ہورن نے فرائی برگ شہر کی گرین پارٹی سے دالوں رکھنے والے میر کو شکست دے کر شہری انتظامیہ کی سربراہی سنبھالی ہے خبروں میں فی الوقت اتنا ہی مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ vosa.tv اور اگر آپ بھی اپنے اردگرد ہونے والی کوئی ایکٹیویٹی ہم سے شیئر کرنا چاہیں تو ہمارے ایمیل ایڈریس info at vosa.tv پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں دیکھتے رہیے وائس آف ساؤت ایشیا